ये बजट अमीरों के लिए खास है, गरीबों के लिए आस है और मुझ देख रहा मिडिल क्लास है सबसे पहले तो प्रधान मंत्री जिसकोंगे अपने बजट में कमी करें चिछा के नाम पर और रोजगार के नाम पर स्तिरफिक जुन्जुरा थमा दिया गया है ये पहली पुरस्कार सरकार ने जनता को देख रहा है ये बजट अमीरों के लिए खास है गरीबों के लिए आस है और मुझ देख रहा मिडिल क्लास है सबसे पहले तो प्रधान मंत्री जिसकोंगे अपने बजट में कमी करें वो आज बनारस चार घंटे के लिए आ रहे हैं वो क्यों आ रहे हैं ये जब डिजिटल इंडिया हो बनाए तो वो दिली से बैटके भी इसका अनावरन कर सकते थे मुर्ति का कोई ज़रत नहीं थी बनारस आने के उसमें कितना बजट आएगा कितना असार आठ साताट करोड उनके तो डेली के खर्च खुद है उसमें कोटोधी क्यों नहीं करते हैं और ये बजट कब हो आम आदमी पर क्यों लाद देते हैं ये क्यों हम आदमी पहलाद देते हैं कहते हैं वो डिसल इंडिया है ये तो हमें मुर्ख बनाने की कोशिश ना करें जनता समस्ती है एक बर जिता दी दूसरी बर जिता दी तिसरी बार सोचे कि हो सकता है तिसरी बार बूल बटके पुलमावा की तरह कांड करके पर सी आ जाए कुछ न कुछ भाना करके आ जाते हैं जब उनकी नईया डूबने लगती है आईश्मान भारत का बोलते है तो अभी पेपर में दो दिन पहले निकला है कि दवाएं नहीं मिल रही है आईश्मान कार्ट दे के लोग दवा नहीं दे रहे हैं तो कैसा ये इंडिया बन रहा है किस विकास की तरव ले जा रहे हैं मोदी जी मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि शिछा के नाम पर और रोजगार के नाम पर सिर्फ एक जुन्जुरा थमा दिया गया है ये छे सालों का एक सिर्फ लच्छेदार भासड है जो कारप्रोट के लिखे हुए भासड मोदी जी औ सिर्फ लच्छा और रोजगार इन दोनों से युवाओं को प्रुटसाइद कीजिए गैस का दाम इता बढ़ता जा रहा है पेट्रोल बढ़ता जा रहा है डीजल बढ़ता जा रहा है खाने की चीज़ें बढ़ रहे हैं दवाएं महंगी हो रहे हैं अब हमी भावा डाक्र में चैंसर पाल में उनका इल्याश कर वायाा सिक्स्टी ट्वंटी सिस्टाउजन रूपए ओनली जांस में लग गये अभी मैं फाइल लेकर गूंब रहा हूं ऑपरेशन का डेटी नहीं मिल रहा हूं बोलते हैं आप प्रावा सिंटर लेकर चले जाओ और इस बार वी वजट में कुछ मैलाएं उन्होंने बढ़ चड के भागिदारी की ओड किया मोदी जी को लाए लेकिन मोदी जी ने उनका और और लोगों ने उनका ध्यान नहीं दिया गड़ाया है और अधायर वा डीजल्व बढ़ाया है सोचिय सारी चीजेशें ट्रकों से आती हैं तो च्रांस्पोर्ट जो महंगा अखा तो हम लोग का समाने भी महंगे होंगी समान महंगा हो तो यह किस के जेब से जाएगा आम जंता के जैब से जाएगा बहुत बड़ी वित्तमंत्री हो रही है और बहुत ब्रिफकेस चंज करने से देश की वबस्ता थोड़ी चंग रहागी पहली बार आई पहली बार बजट पेस किया नए तरीके से लेकिन फिर भी उन्होंने मैलाओं को ध्यान नहीं रखा और हेल्स से संबंदित होनी चाहिए तो 125 क्रोड की अबादी में पर हेड 280 लेडी बल बटने चाहिए वो कहां कहां बटे हैं क्या वो बारत सरकार बता सकती है अब यह जब धाई रुपए बढ़ाया है डीजल का और पेट्रोल का सोचिए इस समय हर जनता के अधिक तर लोगों के पास जैसे तैसे फाइनेंसे कैसे गाडियां है उसका सोचिए पढ़ देगी कितनी इंकम होगी कि बिकेगा पेट्रोल डीजल कितना पैसा गौर्मेंट के पास आएगा तो यह तो अपना लोगों के जैसे